इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Pulteus DS Lubricating Guide Drop एक आंक्स नहा किया, कृत्रिम आंसू है जिसका उप्योग आंखों में सूखापन से राहत देने के लिए किया जाता है. यह आंखों में नमी बनाये रखने के लिए पर्यापत आंसू नबन पाने के कारण हो सकता है. यह आंखों के उचित चिकनाहाट को बनाये रखकर आंखों में सूखापन में देखी गई जलन को शान्त करने में मदद करता है. आमतोर पर पल्टियस डी एस लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप को जरूरत पढ़ने पर लिया जाता है. डॉक्टर द्वारा निर्धारत संख्या में ही ड्रॉप्स का इस्तिमाल करें. डाइलूशन से बचने के लिए उसी आंख में कोई अन्य दवा डालने से पहले कम से कम 5-10 मिनट तक प्रतीक्षा करें. आपके खोलने से पहले अगर बोतल की सील तूटी हुई है तो उसका इस्तिमाल ना करें. हमेशा अपने हाथ धोएं और ड्रॉपके अंध को स्पर्ष न करें. ये आपकी आंख को संक्रमित कर सकता है. इस दवा का इस्तिमाल लंबे समय तक जरूरी हो सकता है और जब तक आपको इसकी जरूरत हो तब तक इसे सुरक्षित रूप से लिया जा सकता है. द्रिष्टी का धुंधलाना या परिवर्टिद द्रिष्टी, आँखों का लाल होना, परेशानी और कभी-कभी आँखों में दर्ध होना इस दवा के सबसे सामानि साइड इफेक्ट हैं. अगर आप इन लक्षणों का अनुभव करते हैं, लेकिन आमतोर पर उन्हें अस्थाई होते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं. ड्राइव, मशिनरी का इस्तेमाल या कोई भी ऐसा काम न करें जिसमें स्पष्ट द्रिष्टी की आवशक्ता हो जब तक कि आप आश्वस्थ नहों कि आप इसे सुरक्षित तरीके से कर सकते हैं. अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या साइड इफेक्ट आपको परेशान करते हैं, तो डॉक्टर से परामर्श करें. हाला कि इस दवा पर आपके द्वारा इस्तेमाल की जा रही अन्य दवाओं का असर होने की संभावना नहीं है. साथ ही, उन दवाओं पर भी इस दवा का असर होने की संभावना नहीं है. लेकिन अगर आपको ग्लुकोमा है तो डॉक्टर को अवश्य बताएं. मुलायम कॉंटेक्ट लेंज पहनते समय इसका इस्तेमाल न करें और अगर इसका इस्तेमाल करते समय आँखों में संक्रमन हो जाता तो डॉक्टर से बात करें. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.